कौन था कैप्टन नीमो? क्या था नौटिलस? और इन दोनों का इस चैनले से क्या रिलेशन है? आईए देखे आगे तो दोस्तों चैनल का इंट्रो वीडियो देखकर आप लोगों को ये तो समझ आ ही गया होगा कि यार इस नौटिलस का हमारे चैनल से कोई न कोई संबन जरूर है अब इस वीडियो में हम यानि कि आप और मैं बहुत ही सारी इंटरस्टिंग टॉपिक्स के बारे में बाते करने वाले है जैसे कि नौटिलस, कैप्टन नीमो, जूल सुवन, अटलांटिस, साउथ पोल, ग्रीक मतालोजी, ओडिसिस और बहुत कुछ अब इन चीजों के बारे में आप लोगोंने कभी न कभी तो सुना ही होगा इन नामों को सुनते ही आपके दिमाग में भी कोई नो कोई तार तो छड़ी ही होगी तो बस आपके मेमरी को मैं ताजा कर देता हूँ आप बस अराम से बैठो, हेड़फोन्स को लगा लो और इस वीडियो को एंड तक देखते रहना ताकि आपके विजडम के इस समंदर में नॉलेज का एक और बूंद एड हो जाए तो दोस्तो नॉटिलिस के बारे में जानने से पहले हमें कैप्टन नीमो कौन था ये जानना बहुत जरूरी है क्योंकि कैप्टन नीमो के बारे में जानने के बाद ही हम समझ पाएंगे कि नॉटिलिस क्या था अब ऐसा समझ लो कि दिल और धड़कन की तरह कैप्टन नीमो और नॉटिलिस भी एक दूसरे के साथ जुड़ेवे है तो अब हम स्टार्ट करते है कैप्टन नीमो से तो दोस्तों कैप्टन नीमो एक फिक्शनल कारेक्टर है जिसे क्रियेट किया था फ्रेंच नॉवलिस्ट जूल्स वर्न ने वर्न ने अपने दो बहुत ही मशुवू साइन्स फिक्शन क्लासिक्स में कैप्टन नीमो को अपने एक मुख्य किरदार की रूप में पेश किया था क्लासिक साइन्स फिक्शन नॉवल्स जिनका नाम था 20,000 लीक्स अंडर दे सी जो 1870 में आये थी और दो मिस्टीरिस आइलेंड जो 1875 में आये थी नीमो का किरदार एडवेंचर जगत में इतना मशूर हुआ कि 1982 में एक और नावल आई जर्नी थू इंपॉसबल 20,000 लीक्स अंडर दे सी इस नॉवल में जो तीन मुख्य किरदार है उनका सामना एक समुद्री दैते से हो जाता है उस सी मॉंस्टर से लड़ते लड़ते जब ये लोग समंदर की तरफ खीचे चले जाते है तब ये अचानक से एक समुद्री तूफान चलाता है जब तूफान शान्त जाता है तब उन तीनों को ये समझ आता है कि वो सी मॉंस्टर असल में एक फ्यूचरिस्टिक सब्मरीन है उन तीनों को कैप्चर करके अंदर लिया जाता है और फिर इंटर्डूस करवा जाता है उस सब्मरीन के मिस्टेरियस मैनफेक्चरर, कमांडर और कैप्टल से नीमो नीमो ठूआउट दे हिश्ट्री एक मिस्टेरियस फिगर है जबकि शुरू में किसी को ये नहीं पता था कि नीमो कहां से आया है लेकिन बाद में उसका उरणन एक इस्ट इंडियन राजा के बेटे के रूप में किया गया है एक साइंटिफिक विजनरी नीमो सातो समंदर की गहडाईयों को अपने सब्मरीन के द्वारा नापता था जिसे अलग-अलग देशों में बने पार्ट्स को एक जगा लाकर बनाया गया था नीमो एक लाटिन शब्द है जिसका इंगलिश में मतलब होता है कि नो वन या नो बड़ी जबकि नीमो एक लाटिन वर्ड है ये खुट ट्रांसलेशन है एक एंचिन ध्रीक वर्ड का जिसका नाम है उटिस उटिस और नीमो इन दोनों शब्दों का सेम मीनिंग है यानि कि कोई नहीं ग्रीक माइथालाजी में ओडिस एक एंचेंट हीरो है जिसने साइकलोप्स पॉलिफेमिस को मारा था साइकलोप्स एक आख वाले दानों होते हैं अपने सफर के दोरान जब ओडिस को इस साइकलोप्स के बारे में पता चला तो उसे मारने के लिए कोई न कोई चाल चलना जरूरी था ऐसे में Odyssey's को एक तरकीप सुजी उसने अपना एक जूटा नाम रख लिया Ootyz लड़ाई के दोरान जब Odyssey's से उस Cyclops ने उसका नाम पूछा तो Odyssey's ने उससे अपना जूटा नाम बता दिया उससे क्या हुआ कि जब Odyssey's ने उस दानों की आँख फूर दी तो पॉलिफेमिस दर्द में चिल्ला उठा उसने कहा उटिस मुझे मारने की कोशिश कर रहा है जिससे उसे लगा कि उस आइलेंड पर मौझूद बाकी के साइक्लॉप्स उसकी मदद करने वहां आ जाएंगे लेकिन हुआ उसका उल्टा क्योंकि बाकी के दानवों ने उसे सुना जरूर लेकिन उन्हें लगा कि पॉलिफेमिस कह रहा है कि उसे कोई नहीं मारने की कोशिश कर रहा है बिजारा दानव मारा गया दोस्तों कैप्टन नीमो की तरह ओडिसिस भी समंदर का बादश्या था और दोनों के सफर में एक बात तो से मिले थी ही कि वो दोनों ही अपने दल के लोगों की दुखत मौत का हमेशा शूख जता दे थे एक फैक्ट ये भी है कि दुनिया भर में आर्टिस्स, राइटर्स और अन्यकलागार इस सूडियो नेम को हमेशा अपनाते हैं अपनी असली आइडेंटिटी को छुपाने के लिए बायोग्रफी आफ दे क्यारेक्टर 20,000 लीक्स अंडर दे सी इस नौवल के में नेरेटर प्रोफेसर पीरी आरोनाक्स ने नीमो की किरदार का काफी अच्छा वर्णन किया है प्रोफेसर एरोनाक्स और उसके साथियों को पहली बार मिलने पर नीमो के साथ वो लोग इंग्लिश, फ्रेंच, लेटीन और जर्मन इन भाशाओं में समवाद करते है समवाद के दौरान ऐसा दिखता है कि जैसे नीमो इन सारी भाशाओं में एकदम फ्लुएंट तो है ही बल्कि उसे इन भाशाओं का काफी ज्यान भी है प्रोफेसर के हिसाब से नीमो एक लंबा और चोड़ा आदमी था उसकी आँखों की गहराईयों में प्रोफेसर को एक पावर्फू लीडर दिखता था अगर प्रोफेसर के खुद के शब्दों में कहा जाए तो नीमो इनसानों में मौझूद अभी तक का देखा हुआ उसे सबसे अदबुत फिजिकल स्पेसिमन लगता था और हाँ यहाँ पर इक बात में आड़ करना चाहूँगा को प्रोफेसर एरोनैक्स खुद एक साइंटिस्ट और एक बैयोलोजिस्ट था दे मिस्टीरिस आइलेंड में नीमो अपने उमर के 60 साल तक पहुँच गया था और लंबी सफेद दाड़ी रखता था 20,000 Leaks Under the Sea इस नावल में नीमो के इतिहास के बारे में जो लिखा गया है उसके मुताबिक उसे बिटिश एमपायर और उसके सामरा जवदी सोच से सक्थ नफरत थी The Mysterious Island इस नावल के हिसाब से कैप्टन नीमो को भारत में प्रिंज डकार इस नाम से जाना जाता था वो गुंडेल खट के एक हिंदू सिख राजा का बेटा और किंग्डम अफ महिसूर का मुस्लिम सुल्तान फटह लिखान सुल्तान टीपू उसका वजशच था 1857 के इंडियन रिबेलियर के बाल जिसमें प्रिंज डकार ने अपना राज्य और अपनी फैमिली दोनों को खो दिया था उसने अपने आपको साइंटिफिक रिसर्च करने के लिए समध्पित कर दिया और आखिरकार उस नॉटिलस को बनाया जिसमें बैटकर वो अपने क्रू के साथ दुन्या की सेर करने निकल गया खुद ही खुद को अपने राज्य से दूर करने वाले आदमी के पास अप डूवल मोटिवेशन थी साइंटिफिक नॉलेज की खोज करना और ब्रिटिश अंपायर जैसी सामराजवदी सोच को खतम करना उस सदी के बहुत सरे राजकुमारों की तरह नीमो ने भी वेस्टर एजिगेशन प्राप्त की थी जिसके दोरान उसने सारे यूरोप का टूर और उसका स्टड़ी किया था नॉटिलिस की लाइबरेरी, लॉंच और उसके सारे आर्ट कलेक्शन से ये साफ साफ पता जलता है कि यूरोपन कल्चर से नीमो कितना प्रभावित था दोस्तो प्रोफेसर एरोनाक्स ने एटलैंटिस की खोज का शरे भी कैप्टन नीमो को ही दिया था अब अगर मैं एटलैंटिस के बारे में बोलना चालो कर दूँ तो फिर हमें ये वीडियो कम पड़ जाएगा तो बहतर यही होगा कि एटलैंटिस के टॉपिक को फिलाग पीछे जोड़ते हुए हम अपनी कहानी को लेकर आगे बढ़ते हैं अपने घर को छोड़ने पर और समंदर की सफर में निकलने के बाद नीमो ने कभी भी ऐसे जमीन पर पैर नहीं रखे जहां इंसानी सब्वेताई बसती हो वो सर्फेस सिविलाजेशन से हमेशा दूर भागता था और इसलिए एक दिन नीमो एंटार्टिका पहुँच गया और वहाँ पहुचकर नॉटिलिस और उसके क्रू ने साउथ पूल को भी क्लेम कर लिया अगर हम मिद्स और लेजंड्स की माने तो जब नीमो ने अंटार्टिका में स्थेज साउथ पूल को क्लेम किया तब उसने वहाँ पर एक फ्लैग को लहराया उस फ्लैग में काले बैग्राउंड पर एक बड़ा अक्षर लिखावा था एन वो भी सोने में जो की बाद में नीमो का एंबलम बन गया नॉटिलिस का मोटो था मोबिलिस इन मोबिलाय जो की एक लैटिन फ्रेज है जिसका इंग्लिश में मतलब है जिसका अगर और डीप मतलब निकाला जाए तो कुछ ऐसा बनेगा कि मुविंग विदिन मोशन या चेंजिंग विदिन चेंज नॉटिलिस को जूल्स हुआ ने अपने नॉवल्स में कुछ ऐसे डिस्क्राइब किया था अ मास्टरपीस कंटेनिंग मेनी मास्टरपीसेस एक इनिवेट्व इंजिनियर नीमो ने खुद नॉटिलिस को डिजाइन और उसका मैनॉफर्ट्चर किया था जिसमें उसका इलेक्रिट प्रपर्चन यॉनिट और उसका नाविगेशन सिस्टम भी नीमो ने खुद ही बनाया था अपने एक्स्टराओर्णरी स्किल्स के साथ इन टेक्नोलोजी का उप्योग करके ही नीमो समंदर के सबसे कटियन अंडर वाटर पैसेज़ेस को क्रॉस करता था तभी तो एंटार्टिक आइस बैरियर के नीचे से गुजर कर वो साउथ पोल तक पहुँच गया नॉटिलिस की एक और खास बात ये थी कि उसमें नीमो ने फ्लाड़ेबल टैंक्स डिजाइन किये वे थे जो इसकी डेप्थ को कंट्रोल करते थे मतलब डीप सी एक्स्प्लोर करते वगत नॉटिलिस का वजन इन फ्लाड़ेबल टैंक्स के अंदर अचानक पानी भर जाने की वज़े से अपने आप बढ़ जाता था अब पानी के अंदर अचानक वजन बढ़ जाने से क्या होगा ये तो आपको पता ही है लेकिन मजा यहां खतम नहीं होता दोस्तो नीमो ने जो पंप्स लगा रखे थे नॉटिलिस के अंदर वो इतने पावरफुल थे कि इन टैंक्स को पलक जपकते ही खाली कर देते थे जिससे नॉटिलिस को एक तेज शार्क की तरह समंदर की गहिरायों से पानी की सतर तक आसानी से लेकिया सकते थे नॉटिलिस में मौजूद इस टेकनीक की वज़े से बहुत से अब्जर्वर्स को इसे देखकर ऐसा लगता था कि ये एक बहुत बड़ा वेल है या शायद कोई ऐसा सी मौंस्टर है जिसे उस वक्त का साइंस भी नहीं समझ पाता था नॉटिलिस की वास लाइबरीरी में रखे हरे किताब को पड़ जुगा था चाहे उसकी भाषा कोई भी हो नॉटिलिस की लाइबरी को पहली बार देखकर प्रोफेसर एरोनैक्स ने एक ही बात कही जिसको मैं कोट करना चाहता हूँ नो म्यूजियूम इन यूरोप हैस सच अ कलेक्शन अव एक्जिबिट्स दाट नॉटिलिस हैस फाइन आर्ट्स में कैप्टन का एक बहुत ही एक्जोटिक टेस्ट था क्योंकि ओल्ड मास्टर पीसस से लेकर मॉडरन तक उसने बहुत सारी पेंटिंग्स और स्कल्प्चर्स लगा रखी थी नीमो ने अपने हातों से कलेट किये हुए पर्ल्स, कोरल्स, सी शेल्स और अन्यम मरीन आटिफेक्ट्स को इनी पेंटिंग्स के साथ नॉटिलिस के मेल नॉज में लगा रखा था नॉटिलिस के अंदर एक बहुत ही लैविश और बड़ा डाइनिंग रूम भी हुआ करता था और इसके साथ साथ एक ओर्गन भी था जिसे बजा कर नीमो अपना और अपने साथियों का मनोरंजन भी करता था नीमो और्गन पे एक बहुत ही अच्छा पर्फॉर्मर था नॉटिलिस के अंदर ही नीमो ने अपनी आखरी सास ली थी मरते समय नीमो ने अपनी असली पहचान अपने क्रूड के सामने रखी थी और उसने उन्हें वो सारी कहानिया बताई कि कैसे एक लॉस्ट इंडियन प्रिंस डखार कैप्टन नीमो बन गया नीमो के फाइनल वर्ट्स थे गॉड और माई कंट्री कैप्टन नीमो के मरने के बाद सीरियस स्मित जो नीमो के दल का लीडर भी था जिसकी जान नीमो ने खुद एक समय दुश्मनों से बचाई थी उसने उनकी अंतिम विदाई भी की थी दे मिस्टीरिस आइलेंड के एक उफा के अंदर जिसका नाम नॉटिलस के क्रूने बाद में दटकार ग्रोटो रख दिया था उसमें नॉटिलस को पर्मरेंटली डॉग करके रख दिया गया और फिर नॉटिलस को डखार ग्रोटो के घराईयों में हमेशा के लिए चुपा दिया हाला कि नॉटिलस का अंतिम फेट अभी भी एक राज ही है तो अब दोस्तो हमारे इस वीडियो के तुरू आपके अपने विजडम के समंदर में नॉलेच का ही जो बूंद है छोटा ही सही एड हो चुका है जिसमें आपने देखा कि किस तरह नीमो ने अपने नॉटिलस के साथ अलग-अलग लेजंडरी एक्स्पिरियेंस को एक्स्प्लोर किया था बिल्कुल वैसे ही हमारा ये चैनल काफे कुछ एस्प्लोर करने की सोच में है नाम है नॉटिलस PC झाल झाल